आज से सैकड़ों साल पहले दुनिया भर में कई ऐसे शासक रहे जो काफी क्रूर थे। इनका नाम दुनिया के तमाम बड़े तानाशाहों में गिना जाता है। हिटलर जैसे तानाशाह की कहानियां तो हर किसी ने सुनी है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे तानाशाह की कहानी बताने जा रहे हैं जिसे Uganda का कसाई कहा जाता था। इतना ही नहीं, इस तानाशाह को शवों के साथ रहना भी काफी पसंद था। यह भी कहा जाता है कि उसे इंसानों का मांस खाना भी पसंद था। उसके शासनकाल के दौरान लाखों लोगों की हत्या होने का भी दावा किया जाता है। दरअसल हम यहाँ Uganda के तानाशाह idi amin की बात कर रहे हैं, जिसने 1972 में Uganda में रहने वाले हजारों एशिया के लोगों को देश से बाहर निकलने का आदेश दे दिया था। idi amin का वजन 130 किलो से भी ज्यादा था और कद 6 फीट 4 इंच था। वो जब किसी के सामने खड़ा होता था तो उसकी हालत खराब हो जाती थी, यानी वो एक जीता जागता दानव लगता था। idi amin इतना क्रूर था कि लोग उसके नाम से ही घबराते थे। idi amin जनवरी 1971 से अप्रैल उन्नीस तक सत्ता में रहा। अपने आठ साल के शासन में इस तानाशाह ने लाशों के ढेर लगा दिए। उसे Uganda का कसाई, Bucher of Uganda कहा जाने लगा। पर उसकी कहानी की शुरुआत यहां से नहीं होती है। उसके तानाशाह बनने का सफर काफी लंबा है। उत्तर पश्चिमी Uganda में सूडान और कांगो के बॉर्डर पर उसका जन्म हुआ था। उसकी सही बर्थ डेट तो लोगों नहीं मालूम, मगर दावा किया जाता है कि वो 1925 में पैदा हुआ था। छह फीट चार इंच का कद, पढ़ाई में कमजोर, मगर बॉक्सिंग, रग्बी और स्विमिंग का वो चैंपियन था जिसकी वजह से उसका रूप खतरनाक लगता था। उस दौर में Uganda पर अंग्रेजों का राज्य था। एक ब्रिटिश औपनिवेशिक सैन्य अधिकारी द्वारा सेना में भर्ती किए जाने से पहले उसने कई छोटे मोटे काम किए। idi amin साल 1946 में एक सहायक रसोइये के रूप में ब्रिटिश औपनिवेशिक सेना की किंग्स अफ्रीकन राइफल्स में शामिल हुआ। साल 1947 में उसे पैदल सेना में एक निजी सैनिक के रूप में केन्या भेजा गया था और उसने उन्नीस सौ उनचास तक गिलगिल, केन्या में 21वीं के आर इन्फेंट्री बटालियन के लिए काम किया। उस वर्ष सोमाली शिफ्टा विद्रोहियों से लड़ने के लिए उसकी टुकड़ी को Somalia में तैनात किया गया। उन्नीस सौ बावन में उसकी ब्रिगेड को केन्या में मऊ मऊ विद्रोहियों के खिलाफ तैनात किया गया था। उसी साल उसे सेना में गैर कमीशन अधिकारी के पद पर प्रमोट किया गया तथा इसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में एक और ऊंचे पद पर idi amin को पदोन्नत किया गया। वो आर्मी के प्रति इतना समर्पित था कि धीरे-धीरे उसका प्रमोशन होता गया और उन्नीस सौ बासठ तक उसे मिलिट्री में सबसे ऊंचा दर्जा दे दिया गया, जो उस वक्त अफ्रीकन लोगों को दिया जाता था। उन्नीस में देश आजाद हुआ और अमीन के रिश्ते प्रधानमंत्री मिल्टन ओबोटे से बेहद खास हो गए। अमीन की मदद से ओबोटे ने देश की सत्ता हासिल कर दी और अमीन को आर्मी का मुखिया बना दिया। पर अमीन उसका भी सगा नहीं निकला। उसे सत्ता की ऐसी भूख थी कि 25 जनवरी 1971 को अमीन ने सत्ता परिवर्तन कर दिया और ओबोटे को हिरासत में ले लिया। उसके बाद उसने अपने मंसूबों को पूरा करने की शुरुआत की। अमीन के सत्ता में आने पर लोगों को लगा कि वो लोकल व्यक्ति है, गरीबों का मसीहा है और अपने तौर तरीकों में अनौपचारिक है। पर अंदर ही अंदर अमीन के मंसूबे तो कुछ और ही थे। वो अपनी विश्वसनीय सेना तैयार कर रहा था। उसने आर्मी के करीब पांच हजार जवानों को मौत के घाट उतरवा दिया, जो ओबोटे के सपोर्टर थे। इसके साथ ही उसने देश में राजनीतिक हत्याएं करवाई, जिसमें कई बदले की भावना से कई गई थी। लोगों का मानना है कि उसने करीब तीन लाख लोगों की जान ली, पर कुछ लोग तो दावा करते हैं कि ये संख्या पांच लाख तक थी। उसके निजी जीवन की बात करें तो अमीन ने Uganda के अलग अलग समुदायों की महिलाओं से शादियां की थी। उसकी छह पत्नियां थीं, पर देश भर में उसकी तीस से ज्यादा प्रेमिकाएं थीं। अफवाह उड़ा करती थी कि वो अपने फ्रिज में इंसानी सिर सहेज कर रखा करता था। कई लोगों दावा है कि उसने चार हजार अपाहिज लोगों को नील नदी में मगरमच्छों का चारा बनने के लिए फेंक दिया था। idi amin ने अपने तानाशाही कानून के तहत देशवासियों को कई यातनाएं दी, जिससे वो मौत के शिकार बने। इस तानाशाह ने अधिकांश पीड़ितों को गोली मार दी, लेकिन कई प्रमुख लोगों के सिर काट दिए गए और उनके सिर कथित तौर पर अमीन के आवाज में एक फ्रीजर में रख दिए गए। अमीन समय समय पर उन्हें फ्रीजर से निकालता, अपनी खाने की मेज के चारों ओर रखता और उनके साथ बातचीत करता। यह भी बताया जाता है कि वह इंसान का खून पीता और गोश्त खाता था। साल 1976 में उसने खुद ये दावा किया था कि वो इंसानी मांस खाता है, जिसका स्वाद नमकीन होता है, तेंदुए के मांस से ज्यादा नमकीन। वो लीबिया के तानाशाह मुअम्मर अल गद्दाफी का दोस्त बन चुका था। तंजानिया से युद्ध लड़ने के लिए उसने इजरायल से मदद मांगी तो उन्होंने मना कर दिया। उसके बाद अमीन ने लीबिया से मदद मांगी थी। यही वजह है कि वो इजरायल और यूरोपीय देशों से चिढ़ता था। Uganda के इस तानाशाह idi amin ने अपने राज्य के दौरान भारतीय मूल के करीब अस्सी हजार लोगों को देश छोड़ने का फरमान सुनाया था। ये कुछ वैसा ही था जैसे कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ था। Uganda की हर फैमिली, चाहे वो कितनी ही रसूखदार क्यों ना हो, उन्हें सिर्फ एक सूटकेस और पांच हजार रुपये ले जाने की इजाजत थी। ये सभी वो परिवार थे जिनके पास करोड़ों अरबों की जमीन जायदाद थी, लेकिन जान बचाने के लिए उन्हें देश छोड़कर भागना पड़ा और उनके द्वारा चलाए जाने वाले बिजनेस को अपने खास लोगों में बांट दिया। अपने शासन के दौरान उसने Uganda की अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया।
वो अपने चहीतों को महंगे तोहफे देता और अपने फायदे के लिए सरकारी फंड को खर्च भी करने लगा था। 1976 में उसने जीवन के सबसे गलत निर्णयों में से एक लिया। उसने एयर फ्रांस को हाईजैक करने वाले फिलिस्तीनी और वामपंथी उग्रवादियों को मदद का ऑफर दे डाला। तेल अवीव से पेरिस जा रही फ्लाइट को उसने अपने देश के एक एयरपोर्ट पर उतरवाया, जहां उसने जरूरी सुविधाएं आतंकवादियों को मुहैया करवाई। उस विमान में 246 यात्री और 12 क्रू के लोग सवार थे। उसमें 105 इजरायली भी थे, जिन्हें छुड़वाने के लिए एंटेब एयरपोर्ट पर इजरायली सैनिकों ने सबसे सफल रेस्क्यू ऑपरेशन किया, जिसमें से 101 लोगों को वो बचाने में कामयाब हुए और एक इजरायली सैनिक की जान गई, जबकि सात हाईजैकर और 20 Uganda के जवान ढेर हो गए। देश बर्बादी की ओर बढ़ता जा रहा था, महंगाई बढ़ती जा रही थी। काफी जो देश से एक्सपोर्ट हुआ करती थी, उसका सबसे बड़ा खरीदार अमेरिका था। उसने भी सारे संबंध तोड़ लिए तो व्यापारियों को काफी नुकसान हो रहा था। अंदरूनी कलह और आवाज अमीन के खिलाफ उठ रही थी। इन सब चीजों को देखते हुए उसने सत्ता में बने रहने की सबसे आखिरी चाल चली और अक्टूबर 1978 में उसने तंजानिया पर हमला बोल दिया। तंजानिया ने युद्ध लड़ा और Uganda की सेना को हरा दिया। इसके बाद 11 अप्रैल उन्नीस सौ उनासी को तंजानिया की सेना और निर्वासित Uganda के सैनिकों ने Uganda की राजधानी कंपाला पर कब्जा कर लिया। इस तरह अमीन का शासन समाप्त हुआ। बचने के लिए अमीन सबसे पहले अपनी पत्नियों और 30 बच्चों के साथ लीबिया भागा, फिर वहां से सऊदी अरब के जेद्दा चला गया। उन्नीस सौ नवासी तक वो वहीं रहा और उसके बाद नकली पासपोर्ट बनवाकर वो कांगो के शहर किंशासा चला गया। 16 अगस्त 2003 को उसकी मौत हो गई। अपने शासन के दौरान अमीन खुद को भगवान मानने लगा था। वो खुद को अफ्रीका में ब्रिटिश साम्राज्य का विजेता बताता था। आज भी Uganda के लोग जब उसका नाम सुनते हैं तो कांप उठते हैं।